बिस्मिल्लायरमारहीम, असलामलेकूम अब आगे चलेंगे, और उसके प्रोसीजर को हम जो पढ़ रहे हैं वो डिटेल में आगे चलते जाएंगे तो सेविंग सर्टिफिकेट अबराड थ्रू आवर सीज ब्रांचेज आफ दी स्कैयोल बैंक आफ पाकिस्तान तो मतलब इस हेडिंग का ये बनता है कि नैशनल डिफेंस सर्टिफिकेट जो है वो अगर कोई खरीदना चाता है तो किस तरीके से खरीद सकता है जो कि पाकिस्तान में नहीं बलके कहीं बाहर है लेट स्पोस हम ये बात करते हैं कि एक इंडिविज्वल यू ए ए में है और वो ये चाता है कि वो इस डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट में इन्वेस्ट करे तो उसका तरीके कार क्या है क्या उसकी कोई अथ्राइज़ेशन या उसका मेकनिजम क्या है आल बाइज़ेशन अथ पाकिस्टानी स्कैवियल बैंक्स का मतलब है जो अथ्राइज़ बैंक्स हैं जैसे एच बील है यूबील है असकरिया जितने भी बैंक्स हैं सारे अथ्राइज़ेशन रोते हैं और उनकी अगर कोई बाइज़ बाहर उस कंट्री में है जहां पे इंडिविज्वल रह रहा है तो हम यह अजिम करते हैं कि यूबील की बाइज़ है और यह दुबई में है और दुबई में ही कोई परसन खरीदना चाता है तो क्या कैसे करेगा अपरेटिंग अबराड आर अलाओड तो यह जो ब्रांचे होती है बैंक किसी की अगर ब्रांच बाहर है तो उसको इस चीज़ की अजाज़त है इन प्रिंसिपल यानि कि असूलन और रिटन तो सेल डिफेंस सेमिंग सर्टिफिकेट तो इसकी शार्ट बनती है डिएसीज स अगर यूए की गोवर्मेंट की तरफ से इजाज़त है तो उसी की करणसी में वहां पे जो बैंक ब्रांच है वो इसको सेल कर सकती है अगर वहां पे रियाल है दिरम है जो भी करणसी जिस कंट्री की होगी उसमें वो इजाज़त है कि वो डील करें फ्रांदा सेम ब्रांच आफ दी बैंक जो यूएए में बैंक है वो उसी यूएए की करणसी में उसको लें दें उसका कर सकता है इस बैंक है निज वो यियाव में बैंक है अगर कोही दूसरा बंदा लिया दूबरे में उसका है और वो वो चक्राम करना जाता है किसी एसा इंडिविश आ replied तो इसके नाम पर भी हो सकते हैं आल्सो टू दी पाकिस्तान इन अनी ब्रांच आफ दी सेम बैंक फ्राम वेर दा सर्टिफिकेट परचेज़ बारवे नंबर पे हैं जो इसके फीचर्स हैं अब यह बात थोड़ी सी मैं आपको सम्झा देता हूं एक साथ सी तरह पर लेते हैं सिमिलर्ली अदे ताइम आफ एनकेश्मेंट आफ प्रॉपित एंड प्रिंसिपल दी पेबल रुपीज अमाउंट इस कनवर्टेड इन्टू फारं करंसी एड़ टी टी स्पार्ट बाइंग रेट फर पाक रुपीज आउन दे डेट आफ पेमिंट अब लेट स्पोज एक बंदा था उसके पास हैं वहां के रियाल की बात करते हैं या दिरम की बात करते हैं वो थे वन थाउसंट ठीक है अब प्रिवेलिंग रेट क्या था रुपीज का और दिरम का यानि कि एक दिरम बराबर ता 30 रुपए के अब हम देखेंगे कि वह कितने अमाउंट इन्वेस्ट करना चाहता है एक हजार तो उसके पास दिरम थे मल्टिप्लाइ किया तीस से तो यह 30,000 यानि कि वह 30,000 इन्वेस्ट करना चाहता है अब जब 30,000 इन्वेस्ट कर दिया उसको 1,000 का, 5,000 का, 10,000 का जतने का भी सर्टिफिकेट चाही ह flour a 35,000 वह देखता है कि 30,000 उसने इन्वेस्ट किया था प्लस उस पे 60,000 कि प्राफित हो चुका है अब उसका टोटल जो है वो प्राफिट और प्रिंसिपल 90,000 हो जाएगा 90,000 अब वो रुपीज ले सकता है अब देखेंगे कि 90,000 को अगर दिरम में बदला जाए तो उस वक्त rate let's suppose हम कहते हैं कि 60 रुपए का एक दिरम हो चुका था तो हम कहेंगे कि 90,000 divided 60 तो 0 से 0 खतम और ये 6,1,3 और 30 बनेंगे 6,35 और 1500 तो ये तक्रीबान उसके 1500 जो है वो बन जाएंगे 1500 दिरम तो उसको amount जो पे की जाएगी वो दिरम में पे की जाएगी अब देखेंगे कि उसने 1000 लगाया था 1500 अब उसको इतने period के बाद गुजर गए जब आप उसको वो cash invest करता है तो भी उसको रुपीज में convert करके इंवेस्ट किया जाएगा और उसको principal amount प्लस उसके उपर जिदन उसने profit earn किया होगा उसको फिर जो है वापस उसी currency में बदला जाएगा जो prevailing rate होगा और उसको वापस उसके account में pay किया जा सकता है तो ये तरीका कार होगा next है in case of death of the purchaser the amount of principal and profit accrued on these certificates is payable to nominee और legal hires if so desired तो अगर एक individual की death हो जाती है तो उसके जो भी वारिस हीन है उन में से जो भी वारिस बनता है जो लीगल उसका hire है उसको pay किया जाएगा अगर उसने खुद किसी का नाम सज़ेस्ट किया था if so desired तो उसको pay किया जाएगा next है 14 नमबर पे recently the sales of defense saving certificates and special saving certificates have been started by the branches of HBL and UBL operating in UAE कि अभी हालात जो अभी अगर बात की जाए तो UBL और HBL जो है वो authorized है UAE में ये national saving certificates और defense saving certificates या इसके इलावा कोई और भी जो उनको authorized है या बाद में किया जाया सकता है इजाज़त उनको मिल जाया तो वो वहां पर उनका जो है issue करने का अमल उसको किया जा सकता है और redeem भी किया जा सकता है अगर अगर कुछ शर्त भी है after the grant of regulatory permission by the central bank UAE हाँ ये ज़रूरी है कि central bank को उसका UAE का वो इस चीज़ की इजाज़त दे कि यहां पे जो जितने पाकिस्तानी है अगर कोई purchase करना चाता है तो कर सकता है for the sale of these securities of the government of Pakistan क्योंकि ये securities government of Pakistan की है और उनका currency जहरी बात involved होगा अगर उनकी इजाज़त होगी तो इस तरह की scheme launch की जा सकती है और बाकी countries ये तो UAE की बात हो रही है कि HBL और UBL ने start किया है लेकर अगर किसी और country के बात हो तो वहां की government से उसको पहले पाकिस्तानी government को इजाज़त लेनी होगी उसके बाद ये trade का सकते है the sale of these certificates would also be started in other countries as and when necessary regulatory permission is accorded by the central bank of the respective country तो वहां हमारा जो बैंक है उसकी इजाज़त से एक request initiate की जाएगी या तरीका कार जो भी उनका government को होगा अगर वो उनकी central government या central bank जो उनका होगा जिस country में भी है UAE में है सुदिय अरब में है अमेरिका में है रशिया में है कैनेड़ा में है कहीं पे भी है तो अगर वो इजादत दे देते हैं तो वो इनको जो schedule bank branches हैं पाकिस्तान के banks की वहां पे तो वो trade कर सकते है आज के लिए नहीं थैंक यू खुदा आफेज